Hey everyone, welcome to your educator. और हम लोग कर रहे हैं NEET 2022 का रिवीजन कर रहे हैं through the multiple choice question. और ये मॉक practice करना हमने शुरू कर दिया और अपना टारगेट है कि एग्जाम से पहले कम से कम 60 मॉक्स करने का, वो भी नेक्स्ट थर्टी, थर्टी डेज़ के अंदर, और हर रोज़ दो मॉक हो जाएगा और एक मॉक का दो पार्ट में करेंगे तो चार लेक्चर आपका डेली का जाएगा और कंप्लीट चैप्टर रिवीजन होगा। हर टाइप का मॉक जो रिवीजन होगा वो करेंगे, जितना टाइप का सेट हो सकता है पॉसिबल, ए I T S के पेपर हो, सब्जेक्ट टेस्ट हो, unit टेस्ट हो, क्योंकि अभी के टाइम में सिर्फ और सिर्फ practice ही एक चीज़ है जो आपकी, आ, जो प्रिपरेशन उसको स्ट्रेंथन करेगा और आपके जो नॉलेज है उसको टेस्ट करेगा। तो आज का जो रिवीजन का टॉपिक है इसमें हमने स्टार्ट किया है, टॉपिक का नाम है electric charges and fields as well as electrostatic potential and capacitance. मतलब पूरा का पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक है ये चैप्टर, हम लोग पोर्शन है इसको कवर करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ध्यान दें कि पेपर जो होता है NEET का, उसमें क्या होता है, दो सेक्शन होता है, section A section B. Section A में पैंतीस क्वेश्चन पूरा का पूरा अटेम्प्ट करना है। सेक्शन बी वाले में बात करेंगे तो पंद्रह क्वेश्चन होता है, दस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना होता है। यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दिया हमारा, कौन सा क्वेश्चन दिया है, ये है based on the equivalent capacitance. इसमें दो याद रखना है कि जब भी कैपेसिटर को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो इक्विवेलेंट निकालने के लिए क्या करना है, सबको जोड़ देना है, और वहीं कैपेसिटर को सीरीज में जोड़ देते हैं तो उस केस के लिए क्या कर देते हैं, रेसिप्रोकल करके सबको जोड़ते हैं। एक होता है आइडियल वायर होता है, जो दिया हुआ वायर कैसा है, आइडियल वायर दिया है, और आइडियल वायर का क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, इसका पॉइंट होता है कि same potential at each point. Ideal wire दिया है इसका मतलब same potential at each point, हर एक जगह पे जो पोटेंशियल होगा वो सेम हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे दिया है, इसमें एक पॉइंट है, मान लीजिए एम है तो यहाँ का पोटेंशियल भी एम हो जाएगा, और ये पॉइंट बी है तो यहाँ का पोटेंशियल बी है तो यहाँ का पोटेंशियल भी बी हो जाएगा। तो बनाने के लिए क्या करना है, पॉइंट ए लिखना है, पॉइंट एम रखना है, पॉइंट बी है। पहला जो कैपेसिटर है वो ए और एम के बीच में दिया हुआ है तो ए और एम के बीच में लगा दिया। दूसरा जो दिया है वो एम और बी के बीच में लगा हुआ है तो इसको एम और बी के बीच में लगा दिया। तीसरा है इसका भी एम और बी के बीच में है तो थर्ड वाला ये भी एम और बी के बीच में है। फोर्थ वाला ये भी एम और बी के बीच में है तो ये भी एम और बी के बीच में है। इधर देखोगे जितने कैपेसिटर्स दिए हैं सबका वैल्यू कितना है, दो माइक्रोफैराड, दो माइक्रोफैराड, दो माइक्रोफैराड, और ये वैल्यू कितना दिया है सिक्स माइक्रोफैराड। दो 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 पैरेलल में हो गया तो कितना हो जाएगा, छः होगा, और यहाँ पे एक छः दिया है। This value is six microfarad और ये वैल्यू भी कितना है सिक्स माइक्रोफैराड, क्योंकि ये दोनों सीरीज में दिया है तो वैल्यू हो जाएगा सिक्स बाई टू, तो कितना लिखेंगे इसको, थ्री माइक्रोफैराड लिखेंगे। तो आंसर हो जाएगा इसका option number four, that is three microfarad. बहुत ईजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर टू है कि there are, question number two में कह रहा है कि there are two concentric conducting spherical shell of radii small r and two R. The outer shell is given charge Q while the inner inner shell is earthed. देखो अर्थिंग का कॉन्सेप्ट ये होता है कि जिस भी, अ, सेल को आप अर्थिंग करते हो ना, उसका पोटेंशियल का वैल्यू कितना लिख देते हैं हम लोग, जीरो लिख देते हैं। तो ये जो अंदर वाला दिया है इसको अर्थिंग कर दिया है हमने, बाहर वाले पे चार्ज क्यू दे दिया है, अंदर वाले पे चार्ज पूछा है, रेडियाई दिया है अंदर का आर और बाहर वाले का टू are दिया है। सेल के अंदर पोटेंशियल कांस्टेंट होता है, वही वैल्यू होता है जो सरफेस का होता है, और सेल के बाहर तो पोटेंशियल पॉइंट चार्ज की तरह लिखते हैं। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे पोटेंशियल लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, ये वैल्यू का के क्यू बाई are हो जाएगा, प्लस में कितना हो जाएगा, बाहर वाला चार्ज के क्यू दिया है और रेडियस कितना दिया है टू are है, और इसका वैल्यू कितने के बराबर, जीरो के बराबर होगा। तो इससे इसको काट दोगे, स्मॉल क्यू का जो वैल्यू हो जाएगा कितना हो जाएगा, कैपिटल क्यू बाई टू हो जाएगा, और वो भी हो जाएगा नेगेटिव में, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा।
Moving ahead to the next question, बोला कि there is uniformly conducting cell. Cell की बात की जा रही है, तो सेल क्या होता है? सेल वो होता है जिसके बाहर में सारा का सारा चार्ज कहाँ पे होता है, इसके सरफेस पे होता है। सेल के बारे में याद रखेंगे कि इसके अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है। बाहर में इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू लिखते हैं तो पॉइंट चार्ज की तरह लिखते हैं। और सेल के अंदर में हर एक जगह पे पोटेंशियल का वैल्यू वही होता है जो इसके सरफेस का पोटेंशियल होता है, के क्यू बाई आर होता है। किसी भी पॉइंट पे लिखोगे तो रेडियो रेडियस दिया चार पोटेंशियल डिस्टेंस फोर सेंटीमीटर बात करना है और रेडियस दिया दस सेंटीमीटर, मतलब इनसाइड पॉइंट हो गया ना। तो बी का वैल्यू लिखोगे तो कितना हो गया, के क्यू बाई आर हो जाएगा। के का वैल्यू हो जाएगा nine into ten to the power nine हो जाएगा। चार्ज का वैल्यू कितना है, टेन माइक्रो है, तो ten into ten to the power minus six हो जाएगा। और डिस्टेंस कितना दिया है, टेन सेंटीमीटर दिया, तो ten into ten to the power minus two हो जाएगा। तो वैल्यू अगर नौ दो ग्यारह में से छः गया तो कितना हो जाएगा, पाँच नौ हो जाएगा। तो nine into ten to the power five volt, option number two would be the correct answer. अगला सवाल है कि close solid conducting irregular shape दिया है, यहाँ पे इरेगुलर शेप का बॉडी दिया हुआ है। इसमें क्या बोला है कि given some fixed amount of charge the correct statement regarding the conductor in electrostatic condition. देखो कंडक्टर में क्या होता है कि कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज अगर यहाँ पे हम देते हैं तो इसकी वजह से क्या होता है, this entire charge will just goes on its upper surface, outer surface. सारा का सारा चार्ज कहाँ चला जाएगा, इसके बाहर वाले सरफेस पे चला जाता है। पहली बात, इसके अंदर में पोटेंशियल का जो वैल्यू होता है वो कांस्टेंट हो जाता है, अंदर में फील्ड होता है इसका वैल्यू जीरो हो जाता है। और यहाँ पे जो सरफेस होता है ना, इसका जो चार्ज डेंसिटी होता है और रेडियस डिपेंडेंट होता है। Sigma into R is equals to कितना होता है, कांस्टेंट हो जाता है। और सिग्मा का वैल्यू होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू कितना हो जाता है, आर हो जाता है। मतलब जहाँ पे रेडियस का वैल्यू कम हो जाएगा वहाँ पे चार्ज डेंसिटी क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो बोला electric field inside is not zero, ये गलत हो जाएगा। All point on the surface will have the same charge density, नहीं, ये कर्व कर्व पे डिपेंड करता है, क्योंकि कंडक्टर मेरा कैसा दिया, इरेगुलर शेप का दिया है, रेगुलर नहीं है। रेगुलर कहने का मतलब होता है कि स्फेयर की बात करते हैं तो कैसा शेप हो गया, रेगुलर हो गया, लेकिन ये इरेगुलर शेप दिया है तो ये भी गलत हो जाएगा। So the point of conductor will, the potential of conductor will change if its shape change. Yes, solid sphere का कुछ और होता है, शीट का अलग होता है, लाइन का अलग होता है, तो चेंज करेगा शेप तो पोटेंशियल का वैल्यू होगा वो भी चेंज कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है कि an arrangement of the five identical conductor is shown in the given circuit, the potential difference between point X and Y कितना हो जाएगा। इस केस के बीच पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। अगर हमको चार्ज यहाँ पे मिल जाए तो काम हो जाएगा। चार्ज कैसे निकालेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच रजिस्टर कैपेसिटर दिया है और पाँच के पाँच सीरीज में दिया है, तो सी इक्विवेलेंट कितना होगा, सी बाई फाइव ना हो जाएगा। और यहाँ से चार्ज कितना आ गया, क्यू गया, तो क्यू इक्वल्स टू कितना होता है, सी इक्विवेलेंट इंटू we होता है। C equivalent C by five into V ना हो जाएगा, तो वैल्यू कितना हो जाएगा, सी वी बाई फाइव हो जाएगा। तो this much amount of charge will leave through the battery. अब पोटेंशियल एक्स माइनस वाई का पोटेंशियल निकालना है तो पोटेंशियल कितना होता है, क्यू बाई सी ना हो जाता है। तो एक्स और वाई के बीच में जो चार्ज आ रहा है इसका वैल्यू कितना है, सी वी बाई फाइव दिया है, लेकिन जो सी इक्विवेलेंट दिया है कितना है, तीन दिया है, और तीन के जगह पे बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, सी बाई थ्री ना हो जाएगा। तो सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, थ्री।
We by कितना आ जाएगा, फाइव हो जाएगा और हमें वैल्यू निकालना है। तो potential x minus potential y is equals to three V by five है, थ्री है और वी का वैल्यू कितना दिया है, ये थर्टी दिया है, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, पाँच से कर देंगे तो कितना होगा, छः, तो वैल्यू कितना हो जाएगा सॉल्व होके एटीन वोल्ट इसका वैल्यू आ जाएगा। Option number one will be the correct answer for your question. अगला जो सवाल दिया है इसमें बोला है कि there are two charges plus three microcoulomb and minus four microcoulomb, ऐसा दिया है चार्ज, यहाँ पे दिया है प्लस थ्री माइक्रोकुलम दिया है और ये चार्ज है माइनस फोर माइक्रोकुलम। ध्यान से देखोगे तो ये जो फोर्स होता है न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन को फॉलो करता है, थर्ड लॉ को। एफ वन टू बराबर होता है माइनस एफ टू वन, मतलब ये एक्शन रिएक्शन के पेयर में लगता है, सेम मैग्नीट्यूड अपोजिट डायरेक्शन। तो सेम मैग्नीट्यूड हो जाएगा तो रेशियो का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। दोनों ही चार्ज जो फोर्स एक्सपीरियंस करता है कैसा होता है, सेम होता है। अगला पॉइंट है कि an electric dipole of dipole moment this and इस पे जो लग रहा है फील्ड इतना है तो टॉर्क कितना हो जाएगा। देखो टॉर्क जो होता है इसका फॉर्मूला क्या लिखते हैं हम लोग, पी क्रॉस ई लिखते हैं ना, तो ये क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है दोनों का जो, तो क्या करना है, तीन वेक्टर में दिया है तो क्या लिखेंगे, आई जे के लिखेंगे। पहले पी आया तो पी वाले कंपोनेंट को लिख देंगे, तो ये कितना दिया, टू दिया और थ्री दिया, माइक्रो है तो बाहर में मल्टीप्लाई करेंगे टेन की पावर माइनस सिक्स से, और इलेक्ट्रिक फील्ड कितना दिया, थ्री दिया, टू दिया, इसमें भी के नहीं, इसमें भी के नहीं, तो ये कितना हो जाएगा, और एक दिया है माइक्रो तो टेन की पावर माइनस सिक्स और ये कितना है फील्ड वाला टेन की पावर फाइव, तो सॉल्व करेंगे तो ये और ये क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, तो टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा, into ten to the power minus one हो जाएगा, इतना वैल्यू आ जाएगा न्यूटन मीटर टॉर्क का। तो नाइन फोर माइनस नाइन कितना होगा, माइनस फाइव इंटू टेन की पावर माइनस वन हो जाएगा न्यूटन मीटर, और माइनस वन का मतलब दस से डिवीजन होता है तो माइनस में जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा न्यूटन मीटर। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और डायरेक्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे के कैप भी लगाना पड़ेगा, ये डायरेक्शन कैसा है, के कैप दिया है, ये डायरेक्शन कैसा होगा, के कैप, तो ये जो डायरेक्शन दिया है उसको लगा देंगे यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, minus zero point five newton metre K cap हो जाएगा ये। So the value is minus में जीरो पॉइंट फाइव के कैप, इतना न्यूटन मीटर इसका वैल्यू आ जाएगा। Option number four it be the correct answer. बहुत सिंपल सा था, क्रॉस प्रोडक्ट निकालना था। अगला जो क्वेश्चन दिया है, ये सवाल दिया है कि an electric dipole placed in an electric field generated by a point charge. Point charge अगर क्यों रखा हुआ है कहीं पे भी, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आर डिस्टेंस में निकालते हैं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना हो जाता है, तो ये value K Q by R square हो जाता है। और ये जो K Q by R square जो फील्ड का वैल्यू आता है कैसा होता है, तो ये फील्ड का वैल्यू आपका नॉन यूनिफॉर्म हो जाता है। नॉन यूनिफॉर्म फील्ड हो गया तो नॉन यूनिफॉर्म फील्ड में जब बात करते हैं ना, तो डाइपोल पे क्या हो जाता है, डाइपोल की अगर हम बात करते हैं तो डाइपोल का नॉन यूनिफॉर्म में रखोगे ना, तो यहाँ पे नेट फोर्स का जो वैल्यू हो जाएगा ये कभी भी जीरो नहीं होगा। नेट फोर्स जो दिया है इसका वैल्यू कभी भी जीरो यहाँ पे नहीं होगा। वहीं पे जो टॉर्क होता है ना, इसका वैल्यू में भी जीरो हो सकता है, because torque जो होता है ना, टॉर्क की बात करते हैं तो टॉर्क एंगल पे डिपेंडेंट होता है, और एंगल का जो वैल्यू होता है वो चेंज करेंगे तो टॉर्क का वैल्यू भी क्या हो जाएगा, चेंज कर जाएगा। अब इसमें अगले सवाल की तरफ चले। अच्छा, इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, इसका ऑप्शन यहाँ पे टिक करेंगे तो Torque on the dipole due to this field में भी जीरो हो जाएगा। Net electric force on the dipole में भी जीरो, नेट कभी जीरो नहीं होता है। Net electric force on the dipole must be zero जो हो गया, यहाँ पे बात कर रहे हैं। Net electric, net electric force on the dipole में भी जीरो क्यों हो जाएगा? मस्ट बी जीरो तो कोई मतलब ही नहीं है। नॉन यूनिफॉर्म फील्ड दिया तो जो दिया है वो तो क्लियर है ना, लेकिन ये जो ऑप्शन टू है ना, इसका जो पॉइंट है थोड़ा सा वेग लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें जीरो वाला कंडीशन हम लोग प्रूफ कर सकते हैं। कैसे कि net electric force on a dipole में भी जीरो नॉन यूनिफॉर्म है, लेकिन ये दूसरे तरह का जो फील्ड होगा ना उस पर जीरो होगा, ये पॉइंट चार्ज वाले में नहीं होगा। नॉन यूनिफॉर्म में जीरो का कंडीशन एक आता है, तो यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन होता है वो ऑप्शन नंबर थ्री होता है। अगला है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस दिया हुआ इस तरीके से, तो इसमें क्या डिनोट करता है कि जहाँ पे फील्ड लाइंस पास होते हैं वहाँ पे स्ट्रॉन्गर होता है, और जहाँ पे दूर होते हैं वहाँ पे क्या होता है, वीकर हो जाता है। तो यहाँ पे जो पॉइंट ए दिया और पॉइंट सी एक जैसा है, तो यहाँ पे ई और सी का तो सेम हो जाएगा, लेकिन इसका फील्ड जो होगा वो पॉइंट बी वाले से क्या होगा, स्ट्रॉन्गर होगा ना, क्योंकि बी वाले पे फील्ड लाइंस कैसा है, दूर दूर दिया हुआ है। तो ई ए बराबर ई सी होगा, ग्रेटर देन क्या हो जाएगा, ई बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है positive point charge Q is enclosed by Gaussian spherical surface है, गॉसियन स्फेरिकल सरफेस से इनक्लोज कर दिए हैं, रेडियस ये दिया है, if its radius is increase to four a then net outward flux कितना हो जाएगा। जैसे मान लो कि यहाँ पे चार्ज क्यू दिया और एक इस बनाते हैं स्फेरिकल गॉसियन सरफेस, तो फ्लक्स कितना निकलेगा, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। अब इसको बहुत बड़ा सा कर दोगे और यहाँ भी चार्ज वही क्यू रखा हुआ तो फ्लक्स कितना निकलेगा, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट ही निकलेगा ना, तो कोई चेंज नहीं ना होगा, रिमेन सेम रह जाएगा। अगला है कि wire of length L and charge Q is bent in the form of a semi circle, the charge is uniformly distributed on its length, then electric field at its centre is equals to what. ये दिया हमारे पास लाइन चार्ज है और लाइन चार्ज दिया है, लेंथ एल दिया है, चार्ज इस पे क्यू दिया है, तो चार्ज डेंसिटी कितना हो जाएगा, तो चार्ज डेंसिटी का वैल्यू हो जाएगा चार्ज पर यूनिट लेंथ हो जाता है। अब क्या है कि इसी लाइन चार्ज को बेंड कर दिया हमने and we have constructed an arc. ये कैसा होगा, एक सर्कल बन जा रहा है और ये जो सर्कल बना है इसका रेडियस कितना दिया है, आर है। तो electric field at the centre of this circle is equals to कितना है, तो ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, lambda by two pi epsilon naught R होता है, ठीक है। अब रेडियस की वैल्यू कैसे निकालेंगे, जो ये लेंथ हो गया और ये जो सर्कल का पेरीमीटर पाई आर है तो सेम हो जाएगा ना, तो एल का वैल्यू पाई आर हो जाएगा, तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा एल बाई पाई हो जाएगा। तो लेमडा का वैल्यू लिखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, क्यू बाई एल हो जाएगा, और ये कितना होगा टू पाई एप्सिलॉन नॉट, और ये वैल्यू कितना हो जाएगा एल बाई पाई हो जाएगा। तो ये हो जाएगा Q divided by two epsilon naught L square हो जाएगा, ये वैल्यू हो गया Q divided by two epsilon naught L square. So option number two is the correct answer. Moving ahead, next question कह रहा है यहाँ पे कि, अ, positive charge Q and mass M release from rest in uniform electric field E. एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसमें इसको क्या किया हमने, रिलीज कर दिया। तो रिलीज करने से ये चार्ज क्या करता है, मोशन करना शुरू कर देगा, क्योंकि इस पर फोर्स लग रहा है क्यू ई, और ये इसको रिलीज कर गया टी इक्वल्स टू जीरो पे। तो momentum acquired by the charge after time T, तो मोमेंटम निकालने के लिए हमको क्या चाहिए, मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी, तो टी टाइम पे कितना वेलोसिटी होगा मिलेगा तो काम हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन ये लिखोगे तो फोर्स बाई मास लिखोगे ना, फोर्स का वैल्यू कितना है क्यू ई और मास का वैल्यू हम दिया।
अब वेलोसिटी कैसे निकालेंगे, तो v is equals to u plus a t होता है, तो जीरो हो गया और एक्सेलरेशन का वैल्यू क्यू ई बाई एम हो जाएगा और टाइम टी हो जाएगा। तो मोमेंटम की का वैल्यू हो जाता है एम वी, मतलब कितना हो जाएगा m into Q E by M into क्या हो जाएगा, टी ना हो जाएगा। तो मास से मास खत्म हो जाएगा, तो वैल्यू कितना हो जाएगा क्यू ई इंटू क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। तो वैल्यू होगा Q E into T. Next point है कि block of mass small m, ये दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा सा सवाल दिया है। इसमें बोला कि block of mass small m having charge minus q is placed in midway between the parallel walls. Uniform electric field E is switched on as shown in the figure. Then time after which the it collide with the right wall for the first time is. देखो सबसे पहला बात है कि चार्ज इस पे दिया है नेगेटिव, तो जैसे ही रिलीज करेंगे ना तो इस पे फोर्स लगना शुरू हो जाएगा लेफ्ट की तरफ। जब लेफ्ट की तरफ फोर्स लगेगा तो ये ब्लॉक मूव करता हुआ जाएगा इस दीवार से कोलाइड कराने के बाद फिर से वापस लौट कर, और यहाँ पे पहुँचते पहुँचते फिर इसका वेलोसिटी जीरो हो जाएगा, क्योंकि ड्यूरिंग दिस, uh, लेफ्टवर्ड मोशन इस पे फोर्स राइट लग रहा है, इस पे फोर्स लग रहा है राइट। तो जीरो से वेलोसिटी बढ़ के यहाँ पे जितना हुआ उतना ही टाइम में इतना से घट के कितना हो जाएगा जीरो। तो कभी भी इस डायरेक्शन में कभी आएगा नहीं, लेफ्ट में राइट में जाएगा नहीं, तो कभी भी राइट वॉल से ये टकराएगा ही नहीं। अगला जो क्वेश्चन दिया है मेरा, इसमें बोला क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा सवाल दिया है। इसमें कह रहा है कि a cylinder of radius R is placed in an electric field, इसका वैल्यू ई बराबर एक्स स्क्वायर आई कैप दिया है, देन नेट इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताइए कितना हो जाएगा। देखो इस क्यूब को थोड़ा सा, ये जो सिलेंडर दिया है ना इसको ऐसा बना देंगे यहाँ पे, तो इसमें क्या हो जाएगा कि आई डायरेक्शन में दिया है फील्ड, तो लेफ्ट से ऐसा इंटर करेगा, राइट से कैसा होगा बाहर आएगा। तो यहाँ पे फील्ड का बात करेंगे तो एक्स बराबर ए ना दिया है तो कितना हो जाएगा ए स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पे फील्ड ई टू की बात करेंगे तो ये डिस्टेंस कितना है टू ए हो जाएगा, तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा टू ए का होल स्क्वायर, तो वैल्यू कितना हो जाएगा फोर ए स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से जो फ्लक्स इंटर कर रहा है ये कितना हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा ई वन इंटू ए हो जाएगा, मतलब हो जाएगा माइनस में ए स्क्वायर हो जाएगा। फील्ड का वैल्यू और एरिया कितना है पाई आर स्क्वायर दिया है। वहीं राइट वाले में जब हम बात करते हैं तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे ई जो दिया है कितना है, बाहर निकल रहा था पॉजिटिव है तो फोर ए स्क्वायर हो जाएगा और इंटू एरिया कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो फ्लक्स का जो वैल्यू हो जाएगा फाइव टू है, ये हो जाएगा फाइव वन हो जाएगा प्लस में फाइव टू हो जाएगा, तो माइनस में ए स्क्वायर हो जाएगा इंटू कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, और प्लस में कितना हो जाएगा फोर ए स्क्वायर हो जाएगा इंटू में कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर हो जाएगा और इंटू में कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो थ्री ए स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा pi r square. Moving ahead to the next question, बोला है कि if a dielectric material of dielectric constant E R है, इसको अगर रख देते हैं तो इसकी वजह से क्या होता है कि दो चार्जेस के बीच में फोर्स कितना होता है, तो डायलेक्ट्रिक के प्रेजेंस में फोर्स कितना होता है वन बाई के टाइम्स या फिर one by epsilon naught R times. तो one by four by epsilon naught Q one Q two by R square ऐसे होता था। डायलेक्ट्रिक में कितना हो जाएगा, नीचे में एक एप्सिलॉन आर टर्म है वो भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस हो जाएगा। So option number two is the correct answer.
अगला सवाल दिया है कि angle between the electric dipole moment of the dipole and the electric field produce due to this on the equatorial position. देखो इक्वेटोरियल पोजीशन क्या होता है, माइनस क्यू और प्लस क्यू होता है। इसे परपेंडिकुलर लाइन आ गया तो इक्वेटोरियल पोजीशन हो गया, यहाँ पे फील्ड इधर हो जाता है और डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन माइनस क्यू से प्लस क्यू होता है, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, तो एंगल का वैल्यू कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा यहाँ पे। साथ ही एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है जिसका डाइपोल मोमेंट इतना दिया है और 30 डिग्री पे इंक्लाइन है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड इतना दिया, ten to the power five दिया हुआ है, ये ten to the power five है, न्यूटन पर कूलम दिया है। तो मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क एक्टिंग, तो टॉर्क का वैल्यू कितना हो जाता है, पी साइन थीटा ना हो जाता है, और जो पी दिया है इसका वैल्यू दिया nine into ten to the power minus six दिया हुआ है, इलेक्ट्रिक फील्ड का value six into ten to the power five है और साइन थीटा थर्टी है तो वन बाई टू हो जाएगा, टू से थ्री टाइम्स, तो नाइन थ्री ज़ा twenty seven, ten to the power minus one, तो वैल्यू होगा two point seven newton metre. Option number four is the correct answer. अगला क्वेश्चन है कि an infinite wire is placed along a Y axis, uniform linear charge density lambda दिया है, then electric field intensity at point P कितना होगा। तो आर डिस्टेंस पे फील्ड का जो वैल्यू होता है याद रखना है, ड्यू टू इनफाइनाइट वायर होता है, lambda by two pi epsilon naught R होता है, या फिर टू के लेमडा बाई कितना हो जाता है, आर हो जाता है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया है इसमें क्या कह रहा है कि five charges plus Q and minus Q are placed corner of a regular hexagon of side A, then electrostatic force acting on charge Q naught plates placed at its center is what? तो इसमें आप देखेंगे तो जो चार्जेस हैं इसकी वजह से जो भी फील्ड प्रोड्यूस हो रहे हैं दोनों एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, कैंसिल कर दे रहे हैं ना। कहाँ कहाँ पे कर रहे हैं, ये प्लस क्यू का और ये प्लस क्यू का कैंसिल हो जाएगा, फिर ये क्यू का और ये क्यू का कैंसिल हो जाएगा, बचा ये minus Q and plus Q बच गया। तो क्या होता है, माइनस क्यू का जो फील्ड होता है ना वो कैसा होता है, ये माइनस क्यू का फील्ड होता है टूवर्ड्स हो जाता है और प्लस क्यू का कैसा होता है, अवे हो जाता है। और डिस्टेंस के वैल्यू कितना दिया है, रेगुलर हेक्सागन पे साइड लेंथ ये दिया है, तो ये वाला भी ये और ये वाला भी ये, तो ये हो जाएगा टू इंटू कितना हो जाएगा, के क्यू बाई ए स्क्वायर हो गया। और फोर्स का वैल्यू कितना होता है, क्यू इंटू ये ना, चार्ज कितना रखा है हमने यहाँ पे, क्यू नॉट चार्ज रखा है, तो टू के कैपिटल क्यू क्यू नॉट और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर ना हो जाएगा। के का वैल्यू अगर पुट कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, one by four pi epsilon naught two capital Q हो जाएगा, क्यू नॉट हो जाएगा, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, ये स्क्वायर हो जाएगा। तो इसका जो आप आंसर देखोगे तो कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, in a certain region of space the electric field is along the z axis throughout. The magnitude of electric field is not constant but increases uniformly along the z direction और dE by dz का वैल्यू दिया है ten to the power five newton per coulomb per metre दिया है। What is the force experience by the dipole whose dipole moment is ten to the power minus six coulomb metre दिया है। तो देखो इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि एक्स एक्सिस ये दिया, वाई दिया इधर में, जेड दिया इधर में, डाइपोल मोमेंट इधर है। तो फील्ड नॉन यूनिफॉर्म में चेंज कर रहा है तो डाइपोल पे फोर्स कितना होता है जब फील्ड चेंज करता है, तो P into D E by D Z rate of change of field हो जाता है।
अब जो फील्ड यहाँ पे दिया है वो हमारा कितना डाइपोल मोमेंट कितना दिया है, तो dipole moment ten to the power five है और फील्ड कितना दिया ten to the power minus six दिया, तो ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन आ जाएगा। और डायरेक्शन जो दिया है हमारा डाइपोल मोमेंट का वो दिया है निगेटिव जेड डायरेक्शन दिया है, पॉजिटिव जेड डायरेक्शन दिया है, पॉजिटिव जेड डायरेक्शन हमारा यहाँ पे इसका डायरेक्शन है डाइपोल का वो गिवन है। तो फोर्स किधर लग जाएगा, जेड का डायरेक्शन या पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में दिया हुआ है, तो फोर्स किधर लगेगा। एक सिंपल से बात होता है, डायरेक्शन जो दिया है हमारा along the positive Z direction में बात कर रहे हैं और डाइपोल मोमेंट है, तो यहाँ पे जो हमारा आएगा इसका आंसर आ जाएगा कौन सा हो जाएगा, ये निगेटिव जेड डायरेक्शन होगा ना, अपोजिट डायरेक्शन में लगता है डाइपोल की वजह से। जब हम बात करते हैं ये इंक्रीज कर रहे हैं, देखो ध्यान से एक छोटा सा लॉजिक, ये माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ है ना, तो माइनस क्यू से प्लस क्यू हो जाएगा, इसका डायरेक्शन किधर होगा ये देख लीजिए। तो इसका मतलब है कि माइनस क्यू यहाँ पे होगा और प्लस क्यू यहाँ पे हो गया, फील्ड इंक्रीज कर रहा है तो मतलब निगेटिव माइनस क्यू के पास फील्ड कैसा कमजोर ना होगा, तो इसमें फोर्स लगेगा फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में, और पॉजिटिव पे किधर लगेगा, along the direction of field लग जाएगा ना, along the direction of field लग जाएगा। व्हाट इज इतना इतना dipole Z direction, positive Z direction में ये दिया हुआ है और जो फील्ड इंक्रीज कर रहा है is not constant but increases linearly along the positive Z direction. और हाँ ten to the power minus six, अच्छा इसका डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन निगेटिव जेड में दिया, नॉट पॉजिटिव जेड। ये कैसा है, निगेटिव जेड दिया, मतलब कैसा होगा, यहाँ पे माइनस क्यू दिया और यहाँ पे प्लस क्यू, तो ओवरऑल फोर्स किधर लग जाएगा आपका, ओवरऑल फोर्स लग जाएगा निगेटिव जेड डायरेक्शन में। तो हो जाएगा जीरो पॉइंट, यहाँ पे फोर्स की बात करेंगे तो जीरो पॉइंट वन हो जाएगा और डायरेक्शन कैसा हो जाएगा तो निगेटिव जेड हो जाएगा, इतना न्यूटन निगेटिव जेड इतना हो गया। सिंपल से देख लोगे ना कि प्लस क्यू है तो प्लस क्यू पे फील्ड के डायरेक्शन में कम फोर्स लगेगा, माइनस क्यू पे अपोजिट में ज़्यादा लग जाएगा, तो इसलिए नेट फोर्स किधर लग गया, तो इसी पॉइंट की तरफ लग जाएगा। इसके बाद जो अगला सवाल दिया चौबीस नंबर, बोला है कि लॉन्ग सिलेंडर है जिसका वॉल्यूम दिया हुआ है सर्टेन और इसमें ऐसा कंटेन करता है तो चार्ज है, तो फील्ड का वैल्यू बताइए कि आर डिस्टेंस पे कितना हो जाएगा। बेसिक सा लॉजिक अपना वही याद रखना है कि किसी भी सिस्टम की वजह से फील्ड निकालना है तो नेट चार्ज इनक्लोज निकालते हैं और नेट चार्ज इनक्लोज निकालने के बाद क्या कर देना है, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट कर देना है उसका वैल्यू। तो आर डिस्टेंस हो गया और मान लेते हैं इस पूरे में क्या किया हुआ है, मेरा चार्ज एकदम फील्ड किया हुआ है। So if you have place charge in this entire portion तो इसमें जो हमारा फील्ड का वैल्यू हो जाएगा वो कितना हो जाएगा। तो सबसे पहले चार्ज निकालोगे तो चार्ज कितना होगा, चार्ज डेंसिटी इंटू वॉल्यूम हो जाएगा। इसका आर रेडियस ले लिया और डिस्टेंस की वैल्यू कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा रो हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखते हैं गॉस लॉ से, तो ये क्या कहता है, ई इंटू डी एस बराबर कितना हो जाएगा, Q enclose divided by epsilon naught, E हो गया, और डी एस का वैल्यू कितना हो जाएगा, टू पाई आर एल ना हो गया, और क्यू इनक्लोज कितना हो गया, sigma into pi r square L divided by कितना हो गया, एप्सिलॉन नॉट हो गया। पाई से पाई हो गया, आर से आर खत्म हो गया, एल से एल खत्म हो गया। तो सॉल्व करने के बाद आर स्क्वायर में ऊपर में एक आर बचा हुआ है, तो ई का वैल्यू कितना हो गया, सिग्मा आर हो गया ऊपर में, और नीचे में कितना हो जाएगा सॉल्व करने पे टू एप्सिलॉन नॉट है, टू इधर से लेफ्ट वाला नीचे आ जाएगा, तो ये हो गया। तो इसका आंसर हो जाएगा sigma r divided by two epsilon naught, option number three will be the correct answer for this question.
अगला है 25 नंबर क्वेश्चन है कि point charge Q is placed at rest, इसको यहाँ पे ऐसा रेस्ट में रख दिया है पॉइंट सी पे और आर डिस्टेंस पे यहाँ पे रखा है जिसपे कोई एक चार्ज रख दे रहे हैं कितना क्यू, तो इस पे कितना फोर्स लगेगा। तो सबसे पहले आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए कि डाइपोल की वजह से किसी भी पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं थीटा एंगल पे, तो one by four pi epsilon naught R Q होता है और ये कितना हो जाता है three cos square theta plus one हो जाता है। तो वैल्यू कितना हो जाएगा P divided by four pi epsilon naught R Q हो गया और ये कितना हो जाएगा थ्री हो गया कॉस स्क्वायर हो गया, और थीटा कितना हो जाएगा सिक्सटी डिग्री हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा। तो वैल्यू लिखेंगे P डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा four pi epsilon naught R Q, cos sixty one by two, one by two का स्क्वायर फोर, तो थ्री बाई फोर, तो फोर प्लस थ्री कितना होगा सेवन, तो ऊपर में होगा रूट सेवन पी हो जाएगा और फोर का रूट कितना हो जाएगा बाहर आके टू हो जाएगा, तो फोर टू जाएगा एट पाई एप्सिलॉन नॉट कितना हो जाएगा आर क्यू ना हो जाएगा, तो root seven eight pi epsilon naught R Q. This will be the answer of your question. ये क्वेश्चन है, आ, इस आखिरी सवाल है यहाँ का, तीन डाइपोल रखा हुआ है तो इसकी वजह से नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इस जगह पे कितना हो जाएगा पॉइंट ओ पे। Three dipoles of dipole moment P shown in the figure, dipole shown in the figure, the magnitude of electric field intensity कितना हो जाएगा। देखो अगर कोई भी डाइपोल दिया है ना, ये माइनस क्यू चार्ज दिया, ये प्लस क्यू चार्ज दिया, इसका डायरेक्शन कैसा दिया है, ऐसा दिया है, तो इसकी वजह से इस पॉइंट पे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड आप कैलकुलेट करने जाते हो तो डाइपोल मोमेंट के अपोजिट डायरेक्शन में फील्ड लगता है और इसका वैल्यू कितना होता है के पी डिवाइडेड बाई क्या हो जाता है आर क्यू दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये जो डाइपोल इधर गया इसकी वजह से फील्ड किधर होगा, इस लाइन पे परपेंडिकुलर यहाँ पे हो जाएगा के पी डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा आर क्यू। ये डाइपोल राइट की तरफ जा रहा है तो इसका फील्ड क्या होगा परपेंडिकुलर इधर हो जाएगा के पी डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा आर क्यू, और ये जा रहा है लेफ्ट की तरफ तो इसका डाइपोल कितना हो जाएगा K P divided by R Q. याद रखना है कि तीन कहीं भी कोई फैक्टर होता है ना, जब इसका मैग्नीट्यूड सेम होता है और एंगल बराबर होता है तो इसका रिजल्टेंट हमेशा जीरो होता है। याद रखिएगा तीन इक्वल वेक्टर अगर लग रहा है और तीनों का मैग्नीट्यूड सेम है इक्वल इंक्लिनेशन पे तो रिजल्टेंट जीरो हो जाएगा, तो इसका भी रिजल्टेंट कितना हो गया जीरो। तो आंसर कौन सा होगा ऑप्शन नंबर फोर होगा। तो ये हमने हाफ mock paper था उसको कंप्लीट कर लिया। I hope you have liked it. और इसी तरीके से पूरा कंप्लीट सिलेबस का बहुत सारा मतलब काउंटलेस नंबर ऑफ मॉक करेंगे before your NEET actual exam. So this was all in this, and if you like this content then do consider subscribing this channel and hit the like button and don't forget to share with your friends. Thank you for watching. Bye bye.